इस वीक की AI की सबसे बड़ी न्यूज़ के साथ मैं हाजिर हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अम्मार तुफैल और आज मैं आपको Claude Anthropic के ऐसे लार्ज लैंग्वेज मॉडल के साथ आशना करवाने वाला हूँ जिसने धूम मचा दी है। भाई, जब भी आप लार्ज लैंग्वेज मॉडल की बात करते हैं या AI की बात करते हैं तो आप ज़्यादातर चैट जीपीटी को यूज़ करना सीखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये स्क्रीन पे अगर आप गौर करें, यहाँ पे मैं कुछ भी लिखूंगा तो चैट जीपीटी उसको डिफरेंट किस्म के मॉडल्स को यूज़ करके हमें आंसर देगा। इसी तरह गूगल का भी मॉडल है, इस तरह और भी काफ़ी मॉडल्स हैं। लेकिन Claude Anthropic वालों ने रिसेंटली एक बात की है कि हमारा जो मॉडल है जो हम प्रिपेयर कर रहे हैं, जो ऑलरेडी रिलीज भी हो गया है एपीआई के through, this can also use your computer. यानी कि अगर आप Claude Anthropic के इस मॉडल को यूज़ करेंगे, you can give a task और वो टास्क जो है वो ऑटोमेटिकली परफॉर्म होगा Claude Anthropic के मॉडल के through, which is one of the biggest things. और ये छोटी सी बात नहीं है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप चैट जीपीटी यूज़ करते हैं और वो आपको आंसर देता है। जस्ट इमेजिन करें कि एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल आपको आंसर ना दे, बल्कि आप जो उसे बोलें वो वो काम भी करे। और इनकी एक वीडियो जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पे टॉप पे भी आपको लिंक नज़र आ रहा होगा, वहां पे जाके देख सकते हैं कि इनके सीईओ ने बाकायदा दिखाया है किस तरीके से कंप्यूटर आपका जो एलएलएम मॉडल है वो कंप्यूटर को एक्सेस कर पाएगा और उसको यूज़ कर पाएगा। सिर्फ फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं कि मेरे पास जितनी भी तस्वीरें मेरी पड़ी हुई हैं, Claude Anthropic क्या करे, इसको ऑटोमेटिकली मेरी वन ड्राइव पे अपलोड कर दे। So what I can do, I can write a prompt. Computer क्या करेगा, वो फिर Claude Anthropic के अंडर आ जाएगा। Claude Anthropic as an agent क्या करेगा, जितनी भी मेरी हार्ड ड्राइव है सभी से तस्वीरों को देखेगा और वन ड्राइव पे अपलोड कर देगा। ऑफ कोर्स इसके साथ प्राइवेसी कंसर्न्स तो जुड़े हुए हैं, लेकिन हम डिटेल में पढ़ते हैं कि ये खुद क्या कहते हैं। यहाँ पे अगर गौर करें तो ये है जी, Claude can now use computers. The latest version of Claude 3.5 Sonnet can, when run through the appropriate software setup, follows the user command to move cursor around their computer screen and click on the relevant location and input information via virtual keyboard, emulating the way people interact with their own computer. जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, मैं गूगल पे जाता हूँ, गूगल पे जाने के बाद मैं यहाँ पे codanics लिखता हूँ, मेरे पास codanics ओपन हो जाती है। यही काम अगर मैं एक anthropic मॉडल को बोलूंगा, then that model will do the same thing जो मैं खुद से कर रहा हूँ। And this is one of the biggest things in the history of large language model. Of course automation के सॉफ्टवेयर्स भी हैं, लेकिन लार्ज लैंग्वेज मॉडल क्या करेगा, आपका कोई भी काम करेगा, not a specific task. We think this is, uh, we think this skill, which is currently in public beta, represents significant breakthrough in AI progress. Below we share some insights. उनकी insights ये हैं, why computer use, there are many things जो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। लास्ट डिकेड्स के अंदर AI ने काफ़ी जो है वो चेंजेस की हैं inside computer interface and other things, लेकिन अगर आप रिसर्च पर्पसेस के लिए कंप्यूटर यूज़ को यूज़ कर सकते हैं और इसमें कोई इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं, you can also suggest them. So ये बेसिकली इनका ब्लॉग है जो 22 अक्टूबर 2024 को आया है और ये 7 मिनट के अंदर आप इसे रीड कर सकते हैं। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। सेकेंडली ये है वो वीडियो जिसके अंदर इनका सीईओ जो है वो बाकायदा दिखा रहे हैं कि कैसे ये वाला जो काम है वो परफॉर्म किया जाता है।
यहाँ पे इस जगह पे इन्होंने एक जो है वो एक्सेल शीट ओपन की, यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट दिया, प्रॉम्प्ट देने के बाद यहाँ पे ये क्लाउड की विंडो ओपन होगी। लेफ्ट साइड पे आपको बता रहा है कि मैं क्या कर रहा हूँ, राइट साइड पे आपको वो काम करके दिखा रहा है, क्लिक कर रहा है, कॉपी कर रहा है और एक फॉर्म को फिल कर रहा है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप जाके इसे देखेंगे, आपको और भी जो है वो इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी। अगर आप इसी तरह की ai news वीकली सुनना चाहते हैं या डेली बेसिस पे भी सुनना चाहते हैं, write down in the comment section and like, share and subscribe our channel, like this video. See you in the next one. Take care. Allah Hafiz. अस्सलाम वालेकुम।